पहले एक वीडियो में हम ACL Surgery के बाद पहले दो हफ्ते करने वाले Exercises के डेमो दिए थे। आज दो से चार हफ्ते के बीच में करने वाले Exercises का डेमो देने वाले हैं। इन Exercises के मदद से आप जल्दी रिकवरी कर सकते हैं।
हेलो दोस्तों, cruciates में आपका स्वागत है। हमने पिछले वीडियो में आपको ACL Surgery के बाद फर्स्ट टू टू वीक्स के अंदर हमें कौन सा कौन सा एक्सरसाइज करना चाहिए, हमने दस एक्सरसाइज आपको बताया था। आज हम फिर ACL Surgery के बाद टू टू फोर वीक्स के अंदर कौन सा कौन सा एक्सरसाइज हमें करना चाहिए वो आज हम आपको बताने वाले हैं। तो अंत तक हमारे साथ बने रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। फर्स्ट एक्सरसाइज हमें करना है, हमें हमारे फर्स्ट एक्सरसाइज के बाद कितने बार हमारे पैर में सूजन रहती है, वो सूजन कम करने के लिए हम एक एक्सरसाइज करने वाले हैं। हमें इस तरीके से एक रबड़ बॉल लेना है। ये हमने डेमो के लिए ये रबड़ बॉल लिया है, इस तरीके का नहीं, हमें गोल टाइप का एक रबड़ बॉल लेना है और इस तरीके से आपको अपने सर्जरी हुए घुटने के नीचे बॉल को रख के हमें ये प्रेस करके और छोड़ना है। इस तरीके से हमें ये फास्ट प्रेस करके छोड़ना है, जिसके मदद से हमारे स्वेलिंग भी कम होंगे और हमारे घुटने का मूवमेंट भी अच्छा बना रहता है। हमें इसको प्रेस करके इस तरीके से होल्ड करके नहीं रखना है, हमें इसमें फास्ट मूवमेंट करना है। जैसे ये मैं कर रहा हूँ, हमें फास्ट मूवमेंट करना है। दूसरा एक्सरसाइज, हमें इस तरीके से टेढ़ा होके अपने पैर को हमें इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। हमें यूएमओ स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करना है। इसके लिए हमें अपने सर्जरी हुए पैर को तीस डिग्री तक उठा के करीब हमें पाँच से दस सेकंड इसको होल्ड करके फिर नीचे रखना है। इसी तरीके से हमें ये करना है। एक्सरसाइज हमें इस तरीके से करीब बीस बार तक करना होगा। अब हम आपको तीसरा एक्सरसाइज बताने वाले हैं। हमने ACL Surgery first to second week के अंदर हमने अपने पैर को इस तरीके से बिना वेट का हमने सीधा किया था और नीचे किया था। आज हम टू टू फोर वीक्स के लिए अपने पैर को हमें एक इस तरीके का वेट बैंड लेके हमें अपने पैर में इस तरीके से बांधना है।
हमें पैर में वेट बांध के हमें इस तरीके से ये 60 डिग्री तक इसको उठाना है और इस तरीके से नीचे करना है। ये उठाने के बाद हमें 5 सेकंड तक होल्ड करके इसको हम इस तरीके से नीचे रखेंगे। जब हम ये एक्सरसाइज करेंगे हमारा पैर ऐसे मुड़ा हुआ नहीं होना चाहिए। हमारा पैर इस तरीके से हमें ये एक्सरसाइज सीधा करके हम ये कर सकते हैं। इसको भी हम करीब 20 बार तक इसी तरीके से करेंगे। चौथा एक्सरसाइज, हमें इस तरीके से एक थेराबैंड के मदद से अपने पैर को किस तरीके से हम फोल्ड करेंगे वो अब मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले हम अपने थेराबैंड को इस तरीके से अपने पैर में इस तरीके से करेंगे, मोड़ेंगे और उल्टा लेटकर, इसमें हम उल्टा लेटकर करने वाले हैं। उल्टा लेटकर अपने जो सर्जरी हुए पैर को हम थेराबैंड के सहायता से इस तरीके से पूरा मोड़ने का प्रयास करेंगे। इसमें हम लूज भी कर सकते हैं इस तरीके से। हमें जितना हो सके थेराबैंड के मदद से हमें ये करना चाहिए। नेक्स्ट एक्सरसाइज, हमें थेराबैंड के मदद से अपने पैर को सबसे पहले ऐसे मोड़ कर इसको पुश करना है। इस तरीके से हमें थेराबैंड के सहायता से अपने पैर को बिल्कुल ये भाग हमें सीधा करने का कोशिश करना है, जैसे कि हमारा दूसरा पैर है। ये भी हमें करीब 20 से 30 बार तक करना है। नेक्स्ट एक्सरसाइज, हमने 1 टू 2 वीक्स के अंदर इस तरीके से उल्टा मोड़ के हमने अपने पैर को इस तरीके से सीधा करने का कोशिश किया था। आज हम इसी, इसी एक्सरसाइज में हम ये वेटनिंग लेके इसके पैर में बा-, इस, इस तरीके से बांध के हम अपने पैर को सीधा करने का कोशिश करेंगे। इस तरीके से बांध लेना है और अपने पैर को ये दूसरे पैर के मुकाबले सीधा करने का कोशिश करना है। इसी तरीके से हमें करना चाहिए और इसी में हमें अपने पैर को इस तरीके से हम मोड़ सकते हैं और आराम से धीरे से हम दूसरे पैर के मुकाबले सीधा कर सकते हैं। ये भी हमें करीब करीब 20 बार तक करना चाहिए। नेक्स्ट एक्सरसाइज हम करेंगे किसी इस तरीके का हमें सहायता या स्टेयर्स में हम इस तरीके का हमारा हैंडल हो या कि घर में किसी भी तरीके का इस तरीके का एक पकड़ने वाला को हम आसानी से पकड़ सकते हैं, उसके हम नज़दीक जाएंगे और इस तरीके का थेराबैंड लेके हम अपने पैर पे लगाएंगे। इस तरीके से थेराबैंड लगा के हमें किसी तरीके की सहायता लेके हमें इस तरीके से अपने सर्जरी हुए पैर के में पैर को हमें उठाना चाहिए। इसको हमें अभी साइड कर रहे हैं। अब इसी तरीके से ये भी आप 20 बार तक कर सकते हैं और इसी तरीके से हमें अपने पैर को सीधे की तरफ भी पुश करना है। ये भी आप 20 बार तक कर सकते हैं और सेम इसी तरीके से हमें अपने पैर को पीछे की तरफ पुश करना है। ये भी हमें 20 टाइम्स तक करना चाहिए। नेक्स्ट एक्सरसाइज हमें इसी तरीके से किसी की पकड़ने वाला इस तरीके से सहायता लेके हमें अपने पैर को ऐसे पंजे की सहायता से हमें ऊपर की तरफ उठना है और इस तरीके से छोड़ना है। ये हम इस तरीके से उठ के 5 से 10 सेकंड तक होल्ड कर सकते हैं और हम आराम से इसको इस तरीके से नीचे आएंगे। ये भी हम 15 टू 20 टाइम्स तक इसको हम कर सकते हैं। नेक्स्ट एक्सरसाइज हम मिनी स्क्वाट करेंगे एक इस तरीके का बल के साथ। बल हमें ऐसे दीवार में ऊपर और नीचे की तरफ इस तरीके से स्लाइड होने में सहायता करता है। बॉल के साथ जब हम ये मिनी स्क्वाट करते हैं हमें बहुत ही आसान रहता है। इस तरीके से हम नीचे 30 टू 40 डिग्री तक हम नीचे आके इस तरीके से आराम से उठ और बैठ सकते हैं। इस तरीके से 30 टू 40 डिग्री तक रह के हमें याद रखिए ये हमें मिनी स्क्वाट करना है 30 टू 40 डिग्री तक। अगर हमारे पास बल नहीं होगा फिर भी हम इस तरीके से दीवार के सहायता से भी इसको कर सकते हैं, लेकिन दीवार के सहायता से हमें नीचे स्लाइड होने में और ऊपर जाने में थोड़ा दिक्कत रहती है, इसलिए हम बल्ब का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट एक्सरसाइज, अभी हमारे पास यहाँ पर सीढ़ी नहीं है तो हम अपने घर पे सीढ़ी में हम एक स्टेप बाय स्टेप अपने सर्जरी हुए पैर को पहले रख के हम स्टेप आगे चढ़ सकते हैं और उतरने के लिए हमारे जिस पैर में सर्जरी नहीं है उसके सहायता लेके हम नीचे रख सकते हैं। याद रखें, हमें पहले चढ़ने के टाइम पे अपने सर्जरी हुए पैर को हमें ऊपर रख के फिर इसमें वजन डाल के हमें ऊपर आना है। फिर जब हम नीचे आएंगे, ये हमारा जिस पैर में सर्जरी नहीं हुआ है उसको हम पहले नीचे रखेंगे और ये सर्जरी हुए पैर को हम उसके बाद नीचे रखेंगे।